बारिश में गरीब भाभी के घर आई दो अमीर नंद।
ये लो माँ। माँ, कब तक हमें यूं ही बाल्टी भर भर के घर से पानी बाहर निकालना होगा? मैं बहुत थक गई हूँ। हाँ माँ, बहुत भूख भी लग रही है। आपने कहा था शाम को आप हमें खाना दोगी, खाना दो ना माँ।
हाँ बच्चों, बस ये सारा पानी घर से निकाल दो, फिर मैं तुम दोनों को खाना बनाकर दूंगी।
छत से बार बार टपक रही बारिश की वजह से पूरे घर में पानी भर चुका था। आकांक्षा अपने दोनों बच्चों विवेक और अनु के साथ बाल्टियों की मदद से सारा पानी घर से बाहर निकालती है और अच्छे से घर को सुखाकर अब चूल्हे पर अपने दोनों बच्चों के लिए खाना बनाने के लिए जाती है। लेकिन जैसे ही आकांक्षा रोटी बनाने के लिए आटे का डिब्बा खोलती है,
ये क्या, घर में तो थोड़ा बहुत भी आटा नहीं है, सिर्फ ये आटे का भूसा बचा हुआ है। बच्चों को बहुत भूख लग रही है और पैसे भी नहीं है, क्या करूं मैं?
अपने दोनों बच्चों को भूख से तड़पता देख आशा उस आटे के भूसे के अंदर थोड़ा पानी मिलाकर उसे ही गूंथ लेती है और चूल्हे पर भूसे की रोटियां बनाकर अपने दोनों बच्चों को नमक के साथ खाने के लिए देती है।
माँ, ये रोटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है। कितने दिन हो गए हमें अच्छा खाना खाए हुए। हाँ माँ, आप हमारे लिए पकौड़े बनाओ ना, जैसे बुआ हर बारिश के मौसम में हमारे लिए बनाती थी। माँ, हम बुआ और उनके हाथ के पकौड़ों की बहुत याद आ रही है।
अपने दोनों बच्चों की बात सुन आकांक्षा की आंखों में आंसू आ जाते हैं, जिसके चलते आकांक्षा अपने बीते हुए कल को सोचने लगती है। वाह भाई वाह, इस बारिश के मौसम में गर्मा गर्म पकौड़े, <laughs> वो भी तुम दोनों के हाथ के बने हुए खाकर आय हाय मजा आ गया।
बुआ, आप दोनों सच में बहुत अच्छे पकौड़े बनाती हो। पता मेरी सारी फ्रेंड्स को आपके हाथ के पकौड़े बहुत पसंद है।
तुम दोनों की शादी होने से पहले मुझे भी इसी तरह पकौड़े बनाना सिखा दो। तुम्हारी शादी के बाद फिर मैं भी हर बारिश के मौसम में इन लोगों को ऐसे ही पकौड़े बनाकर खिलाऊंगी। अरे भाभी, आप क्यों फिक्र कर रही हो? शादी के बाद भी हम हर बारिश के मौसम में आप सब लोगों से मिलने आएंगे और ऐसे ही गर्मा गर्म पकौड़े बनाकर खिलाएंगे।
आकांक्षा की दोनों नंद शिखा और भूमि अपनी भाभी से काफी प्यार करती थीं। नंद भाभी होने के बावजूद भी इन तीनों का रिश्ता बिल्कुल बहनों की तरह था। समय बीतता है और आज आकांक्षा की दोनों नंद की शादी होती है।
भाभी, हमें आपकी बहुत याद आएगी, आप हमसे मिलने आया करोगी ना? हाँ भूमि, शिखा, तुम दोनों से मिलने जरूर आऊंगी। भाभी, जब भी कोई परेशानी हो, कोई बात हो तो आप हमें जरूर बताना। हमारी शादी हो गई है तो ये समझकर हमें पराया मत कर देना।
दोनों नंद भाभी के गले मिलती हैं और विदा होकर अपने ससुराल चली जाती हैं और ऐसे ही कुछ वक्त बीत जाता है। आकांक्षा के पति करण का बिजनेस काफी अच्छा चल रहा होता है, लेकिन एक दिन करण का बिजनेस पार्टनर उसे बिजनेस में धोखा दे देता है और सारा बिजनेस अपने नाम करवा लेता है, जिसके चलते करण अपना सब कुछ खो बैठता है और पूरा परिवार देखते ही देखते सड़क पर आ जाता है।
मेरी ही गलती थी कि मैंने उस पर इतना विश्वास किया। क्या करूं कुछ समझ नहीं आ रहा है। पल भर में हमसे हमारा सब कुछ छिन गया। <laughs>
वो तो भगवान का शुक्र है कि ये सब कुछ शिखा भूमि की शादी के बाद हुआ, कम से कम वो तो अपने ससुराल में खुश है ना।
अपनी दोनों नंद की शादीशुदा जिंदगी में किसी तरह की कोई परेशानी ना हो, इसलिए आकांक्षा अपनी नंद को इस बारे में कुछ नहीं बताती। वहीं करण मजदूरी का काम करना शुरू कर देता है। रोज की तरह काम खत्म कर करण घर लौट रहा होता है। जो भी कुछ करण और उसके परिवार के साथ हुआ, करण वो सोच सोच कर काफी परेशान हो रहा था कि तभी एक गाड़ी से करण का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें करण की जान तो बच जाती है, लेकिन घायल होने की वजह से करण काफी समय तक बिस्तर से नहीं उठ सकता था, जिसके चलते अब आकांक्षा पर घर की सारी जिम्मेदारियां आ जाती हैं। और अब अपने बच्चों और पति का पेट पालने के लिए बेचारी आकांक्षा को सड़कों पर झाड़ू लगाने का काम करना पड़ता है।
<laughs> माँ, हमारे घर में रोज रोज पानी क्यों भर जाता है?
भगवान इतना लाचार किसी भी बाप को न बनाए। मैं तो तुम सब पर बोझ बन गया हूं। ऐसी जिंदगी जीने से अच्छा है कि मैं मर जाऊं।
ये आप क्या कह रहे हैं, ऐसा मत कहिए। अगर आपको कुछ हो गया तो मैं और बच्चे किसके सहारे जिएंगे? बच्चों, इस सूखी जगह पर तुम बाबा के साथ यहाँ बैठ जाओ, मैं पानी को घर से निकालती हूँ।
भारी बारिश होने की वजह से सारी रात आकांक्षा घर से पानी बाहर निकालने में ही बिता देती है। सुबह होने के साथ साथ धीरे धीरे बारिश भी कम होने लगती है। सारा घर साफ कर आकांक्षा जैसे ही दोनों बच्चों को उठाने के लिए जाती है तो उसके दोनों बच्चों का शरीर आग की तरह तप रहा होता है, जिसे देख
हे भगवान, इन दोनों को तो बहुत तेज बुखार है। सुनिए जी, आप इनका ख्याल रखिए, मैं सरकारी अस्पताल से इनके लिए दवाई लेकर आती हूँ।
आकांक्षा सरकारी अस्पताल से दवाई तो ले आती है, लेकिन आकांक्षा जानती थी कि खाली पेट दवाई खाने का उसके बच्चों पर कोई असर नहीं होगा, जिसके चलते आकांक्षा अब खाना मांगने के लिए अपनी पड़ोस में रह रही मंजू के पास जाती है।
मैं तुम्हें खाना दे तो दूंगी, लेकिन मुफ्त में नहीं। सबसे पहले तुम्हें मेरे आंगन की सफाई करनी होगी, फिर मेरे घर के सारे काम, उसी के बाद मैं तुम्हें कुछ खाने के लिए दूंगी।
अपने दोनों बच्चों की ऐसी हालत देखकर आकांक्षा मंजू के कहे हुए सारे काम करती है, जिसके बदले मंजू आकांक्षा को थोड़े से चावल दे देती है और उन्हीं को उबालकर आकांक्षा अपने बच्चों को खिलाकर दवाई खिला देती है। जहां एक तरफ भाभी को इस बारिश के मौसम में इतनी सारी परेशानियां झेलनी पड़ रही थीं, पूरा परिवार खाना खाने के लिए तरस रहा था, वहीं दूसरी तरफ शिखा और भूमि।
बारिश के मौसम में जब तक गर्मा गर्म पकौड़े ना खाओ तब तक बारिश के मौसम का असली मजा आता ही नहीं है। लेकिन ये बारिश का मौसम और पकौड़े अधूरे अधूरे से लग रहे हैं। मैं जानती हूँ तुम्हें भैया भाभी और बच्चों की बहुत याद आ रही है। याद तो मुझे भी उनकी काफी आ रही है। कितना टाइम हो गया ना हमें उनसे मिले हुए। एक काम करते हैं, किसी दिन प्लान करते हैं और उनसे मिलने के लिए चलते हैं। उनसे मिलकर हम उन सबको सरप्राइज देंगे।
सुनिए जी, सड़कों पर झाड़ू लगाकर मुश्किल के दिन के पचास रुपए कमा पाती हूँ। ऐसे में इस बारिश के मौसम में गुजारा करना हमारे लिए आसान नहीं होगा। इसलिए मैं सोच रही थी क्यों ना अब मैं कंस्ट्रक्शन की जगह पर मजदूरी का काम शुरू कर दूँ।
मेरी एक गलती की वजह से मेरे परिवार की क्या हालत हो गई है। <laughs> काश मैं तुम्हारी मदद कर पाता। कितनी अकेली हो गई हो तुम।
किसने कहा मैं अकेली हूँ? आप जो मेरे साथ हैं, अगर आज भगवान ने हमें दुख के दिन दिए हैं तो कल वो सुख के दिन भी देगा।
आकांक्षा कंस्ट्रक्शन साइट पर ईंट और मलबा ढोने का काम करती है। साथ ही आकांक्षा को अपनी नंदों की याद भी काफी ज्यादा सताती है।
भगवान जाने मेरी दोनों नंद कैसी होंगी, वो खुश तो होंगी ना अपने ससुराल में। बहुत याद आ रही है मुझे उनकी। काश सब कुछ ठीक होता तो मैं उनसे मिलने के लिए जाती, लेकिन मेरे हालात देखो, चाह कर भी अपनी ननद से मिल नहीं पा रही हूँ।
आकांक्षा अपनी नंद को याद करते हुए काफी रोती है और ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। भूमि, शिखा, शाम को हमारी कंस्ट्रक्शन साइट पर आ जाना। नई कंपनी की स्टार्टिंग के लिए हमने पूजा रखी है।
ठीक है।
शाम होते ही भूमि, शिखा अपने पति की न्यू कंपनी की कंस्ट्रक्शन साइट पर आ जाती हैं और पूरी साइट को अच्छे से देखने लगती हैं।
भूमि, इस साइड तो हमने अच्छे से देख लिया, अब पीछे की साइड चलते हैं।
शिखा और भूमि जिस कंस्ट्रक्शन साइट पर होती हैं, दरअसल इसी कंस्ट्रक्शन साइट पर आकांक्षा मलबा ढोने का काम कर रही थी। दोनों नंद जैसे ही कंस्ट्रक्शन साइट के बैक साइड पर जाती हैं तो अपनी भाभी को मलबा ढोते हुए देख लेती हैं, जिसे देख उन दोनों को अपनी आंखों पर यकीन नहीं होता।
भूमि, ये तो आकांक्षा भाभी हैं। हाँ, लेकिन यहाँ पर इन मजदूरों के साथ काम क्यों कर रही हैं?
दोनों नंद को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता, जिसके बाद वो कंस्ट्रक्शन साइट के डीलर के पास जाती हैं और उसे आकांक्षा के बारे में सब कुछ पता करती हैं। मैडम, क्या बताऊं इस बेचारी के बारे में। इसका पति बीमार हालत में बिस्तर पर पड़ा है। इस बेचारी को ही ये मजदूरी का काम करके अपना और अपने बच्चों का पेट पालना होता है। बड़े ही दुख झेल रही है ये। ऐसी जिंदगी तो भगवान किसी दुश्मन को भी ना दे। डीलर की बात सुन दोनों नंद अपनी भैया भाभी के बारे में सब कुछ पता करती हैं, जिससे उन्हें सब कुछ मालूम हो जाता है। और अब दोनों अपनी भैया भाभी से मिलने के लिए उनके छोटे से घर में जाते हैं और देखते हैं कि कैसे बारिश में उनकी छत टपक रही है, उनका भाई बीमार हालत में बिस्तर पर पड़ा है और दोनों बच्चे भूख से रो रहे हैं। वहीं आकांक्षा जैसे अपनी दोनों नंद को देखती है तो उसके आंसू नहीं रुकते।
<laughs> भाभी, ये सब क्या है? आपने हमें कुछ बताया क्यों नहीं? शिखा, भूमि, वो बस भाभी, हमने सब पता कर लिया है, अब आपको कुछ कहने की जरूरत नहीं है।
चारों तरफ घर में पानी भरा और छत से टपक रहे पानी से परेशान अपने भैया भाभी और दोनों बच्चों को भूख से तड़पता देख दोनों नंद मिलकर उन सब के लिए गर्मा गर्म पकौड़े और ढेर सारा खाना बनाती हैं। न जाने आज कितने समय बाद पूरा परिवार पेट भरकर अच्छा खाना खाता है।
बुआ, मैं आपको और आपके हाथ के पकौड़े को बहुत याद कर रही थी। अच्छा हुआ आप आ गई, वरना ना जाने कब हम खाने को खाना मिलता।
हाँ शिखा भूमि, तुम्हारी वजह से मेरे बच्चों और पति ने पेट भरकर खाना खाया है। ये तो बस शुरुआत है, आपके साथ जिसकी वजह से ये सब हुआ है ना, हम उसे छोड़ेंगे नहीं।
दोनों नंद शहर के सबसे बड़े लॉयर की मदद से राज पर धोखाधड़ी का केस करती हैं और नकली पेपर बनवाने के जुर्म में उसे जेल भिजवा देती हैं, जिससे दोबारा सारा बिजनेस करण को मिल जाता है और अब पहले की तरह पूरा परिवार हंसी खुशी रहने लगता है। वहीं दोनों नंद भी अक्सर अपने भाभी से मिलने के लिए जाया करती हैं और अब आखिरकार इतने दुख परेशानियों को झेलने के बाद पूरे परिवार की जिंदगी में खुशियां आ जाती हैं।